हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने legal चैनल में। मैं हूं advocatesunnysharma। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको Arguments पर कुछ बताने वाला हूं। दोस्तों, Arguments जो किसी भी केस का, चाहे वो 125 हो, DV हो, 498 हो, 376 हो, कोई सा भी केस हो, उस पूरे केस के अंदर जो argument होता है उसकी बहुत बड़ी भूमिका होती है। इस बात को आप ऐसे समझ सकते हैं कि आपने देखा होगा कि देश में बहुत सारी जगहों पे बहुत सारे ऐसे lawyer हैं जो केवल argument के लिए उतनी फीस चार्ज करते हैं जो कि अमूमन पूरे केस की फीस से भी ज्यादा होती है। क्यों? क्योंकि उनके Arguments में क्वालिटी होती है। तो मेन Arguments की जो क्वालिटी होती है वो आपको कहीं भी ले जा सकती है, क्योंकि भले ही आपका केस पूरी तरह से अच्छा है या कमजोर है, आपके Arguments में फाइनल टच कैसे दिया गया है उसी बात पे डिपेंड करता है कि उसका डिसीजन कैसे आएगा। Because we all are human being, जो एज ए judge वहां पे बैठे हैं वो भी आपकी और हमारी तरह ही है, और हम उन्हें कितना कन्विंस कर पाते हैं इस बात पे डिपेंड करता है। कई बार होता है मेटल फैक्ट में उतना दम नहीं होता, लेकिन Arguments में वकील साहब के इतना दम होता है कि पूरे तरह से judge साहब उस दिशा में सोचने को मजबूर हो जाते हैं। और कई बार होता है कि argument ही बहुत ज्यादा वीक है, तो फिर ऐसे में आपका बना बनाया केस भी बिखर सकता है। तो कभी भी आपको Arguments में कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए। Arguments होने कैसे चाहिए? इन माय ओपिनियन Arguments हमेशा बहुत एग्रेसिव होने चाहिए, और वो जो एग्रेशन होता है उसका प्रभाव भी आपको जजमेंट में देखने को मिल जाता है। हमेशा यही देखा जाता है कि जिस पार्टी का जो अधिवक्ता होता है वो जितना एग्रेसिव होता है argument के टाइम पे उसका उतना ज्यादा प्रभाव पड़ता है, क्योंकि आप किसी चीज को ठोक बजा करके कहेंगे तो उसकी बात अलग होती है, और उसी चीज को सामान्य रूप से रखेंगे तो उसकी बात अलग होती है। और argument के टाइम पे जो सामने वाला वकील होगा, सामने वाला काउंसिल होगा, उसकी तो चलने ही नहीं देनी। यदि आप इस प्रकार की रणनीति से argument करोगे केवल तभी आपको विजय मिल सकती है। पूरा ट्रायल आदमी बड़े आसानी से चला लेता है। 498 के कितने सारे लोगों के ट्रायल चल रहे होंगे, और बड़े-बड़े केसेज में भी बहुत सारे ट्रायल चलते हैं, 376 का, 302 का, जो एक्चुअल क्रिमिनल्स होते हैं उनके भी ट्रायल चलते हैं। लेकिन आपने देखा होगा ट्रायल के दौरान कोई नहीं डरता, बस ट्रायल चल रहा है, डेट पे आ रहे हैं, जा रहे हैं, चीजें चलती रहती हैं। लेकिन जिस दिन जजमेंट का टाइम होता है ना, उस दिन बड़े से बड़ा क्रिमिनल भी डरता है। मैं आपको पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूं कि उस समय पे जो नामी गिरामी बंदे होते हैं ना, उनके भी हाथ हमने कांपते हुए देखे और मन में उनके डर को महसूस किया है कि कितना डर होता है, क्योंकि एक जजमेंट आपकी पूरी लाइफ खराब कर सकता है। तो ऐसे में आप सोचिए कि आपके लिए कितने इंपॉर्टेंट होंगे वो Arguments, और उन Arguments के टाइम पे यदि आप किसी भी वजह से कैसा भी कॉम्प्रोमाइज करते हैं और उसकी वजह से आपका केस बिगड़ता है, तो आप ये समझ लें फिर पूरा ट्रायल चलाने का कोई फायदा नहीं है और आगे जाकर के आपके लिए चीजें बहुत ज्यादा मुश्किल होने वाली हैं। इसलिए नेवर कॉम्प्रोमाइज विद Arguments. आपने पूरे केस का ट्रायल चला लिया, अब आप संतुष्ट हैं या नहीं है, लेकिन Arguments के टाइम पे Arguments ऐसे होने चाहिए जहां आपको 100% विश्वास हो कि हाँ ये बंदा ठीक argument कर सकता है, अच्छा argument कर सकता है। अगर आपके मन में कोई भी शंका है तो किसी भी प्रकार का रिस्क, किसी भी प्रकार का जोखिम उठाने का कोई भी फायदा नहीं है, क्योंकि 498 केवल कहने के लिए नहीं होता, एक्चुअल में वो एक क्रिमिनल मुकदमा होता है, और अगर वो आपके अगेंस्ट जाता है तो आपको सजा होती है उसमें, और एक छोटी सी मिस्टेक भी लिटिगेशन में आपको कहीं भी ले जा सकती है। अब Arguments आपको कैसे करने हैं, देखिए यदि आप अक्यूज पर्सन है और पहले दूसरी पार्टी का काउंसिल argument करता है तो पहले आप उसके आर्ग्यूमेंट्स को आराम से सुनते रहो और जहां पे भी आपको लगे कि गड़बड़ बोल रहा है उस पॉइंट को नोट कर लो, बीच में नहीं टोकना है, उनको बोलने देना है। इवन supreme court ने भी इस पर अभी रूलिंग दिया हाल ही में कि यदि एक अधिवक्ता बहस कर रहा है तो उसको बीच में नहीं टोका जाएगा, इससे उसका फ्लो खराब होता है। तो आपको भी ये बात ध्यान रखनी है और यदि आपके argument के बीच में कोई टोकेगा तो उसको बिल्कुल रोक देना वहीं के वहीं कि ऐसा है, आप जो भी मैं बोल रहा हूं संतुष्ट नहीं है, पॉइंट नोट कीजिए, मेरे बाद आप उसका उत्तर दीजिएगा, लेकिन बीच में आप मुझे नहीं रोकेंगे। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले जब वो argument कर रहा है दूसरा काउंसिल, उसे करने देना है। जो भी पॉइंट आपको गड़बड़ लगता है, जिसका जस्टिफिकेशन आपके पास है, उसको नोट डाउन कर लेना है। जब उनकी बात पूरी हो जाए तो एक बार बहुत ही रिस्पेक्टफुली उनसे पूछ लिया, साहब पूरा हो गया या और कुछ आपको रखना है कोर्ट के सामने? उन्होंने कहा जी पूरा हो गया, बस अब आप शुरू हो जाओ बिल्कुल। और ऐसा शुरू हो जाओ कि बस फिर रुकना नहीं है, फिर तो ऐसा बन जाना है कि, कि पीछे आपके सौ लोग खड़े हैं तो वो केवल आपको देखें। ये argument की क्वालिटी होनी चाहिए। आपको argument में सबसे पहले बहुत शॉर्ट में अपना और अपनी वाइफ का इंट्रोडक्शन देना है। उसके बाद आपको स्टार्ट करना है अपने आर्ग्यूमेंट्स, यानी कि जो आपके रियल फैक्ट्स हैं वो कोर्ट के सामने रखने हैं। उसके बाद जहां जहां उसने गलती करी है, जहां जहां कॉन्ट्राडिक्शन करे हैं या जो आपसे पहले काउंसिल ने argument करे हैं उसके जो जवाब आपके पास हैं वो आपको सारे देने हैं, बहुत ही स्ट्रांगली देने हैं। जो सामने बैठे हुए न्यायाधीश हैं वो आपकी बात पर सोचने को मजबूर हो जाए, तब आपको जाकर के राहत मिलेगी, तब जाके केस आपके फेवर में आएगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको इस वीडियो से हेल्प जरूर मिलेगी। आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई legal जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching. Take care.